पता नहीं पता नहीं हम लोगों का क्या रिश्ता है। मैं आपके लिए एक रीडर हूँ, आप मेरे लिए मेरे व्यूअर्स हो, मेरी सोल फैमिली हो, लेकिन यकीन मानो मुझे आप सभी से बहुत ज़्यादा लगाव है, ठीक है। मुझे आप सभी का इंतज़ार रहता है। मुझे ऐसा लगता है कि एक बार आपसे बात ना हो, आपके लिए रीडिंग ना करूँ तो फिर दिन ना ऐसे ऐसे हो जाता है कि अरे आज क्या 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 किया, मतलब बोलने के लिए कुछ रहता नहीं है। चलिए अब आप लोग आ गए हैं, ठीक है, और जिन्होंने तुरंत क्लिक करके देखी है रीडिंग, ये आपके पर्सन की करंट एनर्जी है। मेक श्योर कि आप ध्यान से देखें, मेक श्योर आप समझने की कोशिश करें कि आपके पर्सन की एनर्जी क्या बोलती है। चलिए शुरू करते हैं आपके पर्सन की एनर्जी लेके एंजल्स का नाम, ठीक है। अपने पर्सन का नाम लीजिए और उनके बारे में सोचने की कोशिश कीजिए। चलिए अपने पर्सन के बारे में सोचिए, उनकी करंट फीलिंग। आज कैंडल वैक्स रीडिंग है, देखते हैं कि आपके पर्सन के मन में क्या चल रहा है। अच्छा, एक चीज़ बताना चाहूँगी, जिन भी लोगों से ये बातचीत करते हैं, जिन भी लोगों से ये घिरे हुए हैं ना, उनसे इनकी रेगुलर बातचीत होती है और ऐसा लग रहा है कि ये पर्सन ऐसे हैं जो इन्होंने सीख लिया, जो इन्होंने जान लिया, जो इन्होंने समझ लिया, जो दूसरों से मिल गया, उसके अधीन हो जाते हैं आपके पर्सन, ठीक है। फिर उसके बाद इनको समझाना मुश्किल है कि क्या सही है क्या गलत है। उसके बाद इनको बुझाना मुश्किल है कि नहीं, इसके अलावा भी चीज़ होती है। इंडिविजुअल के लिए, हर एक इंडिविजुअल के लिए चीज़ें वेरी करती हैं, हर किसी की चीज़ें सही नहीं होती, ठीक है। और दूसरों की सिखाए हुए चीज़ों से अपनी चीज़ें नहीं चलती। ये चीज़ बताना, आपके पर्सन को कन्विंस करना यहाँ पे बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा है, इनफैक्ट मेरे लिए भी, मैं आपको सच सच बताऊँ तो। तो यहाँ पे आप ध्यान से देख लो, दिल खोल के समझ लो कि आखिरकार हो क्या रहा है। अगर इनके आसपास वाले हैं कुछ ऐसे लोग जो बहुत ही आप दोनों के मामले में टांग अड़ाते हैं, कुछ ऐसे लोग जो आपके बारे में हर रोज़ गॉसिप करते हैं आपके पर्सन से, शायद उनका धर्म ही यही है कि उनको रोज़ जाके आपके बारे में डिस्कस करना है, आपके पर्सन की लव लाइफ के बारे में डिस्कस करना है, और ये इंसान इतने बेवकूफ़ कि अपनी लव लाइफ के बारे में बताए जा रहे हैं, बताए जा रहे हैं, बताए जा रहे हैं। एक चीज़ याद रखना, इनके आसपास जो लोग हैं ना, जो इनकी लव लाइफ के बारे में जानना चाह रहे हैं इतना ज़्यादा, वो इनके वेल विशर्स तो बिल्कुल भी नहीं है।
ठीक है, बिल्कुल भी नहीं है उनके वेल विशर्स। आपके पर्सन को ऐसा लगता हो सकता है, पर मैं एक चीज़ बता दूं, कुछ लोगों को सिर्फ और सिर्फ मज़ा लेना आता है। मैं बता रही हूँ, not everyone is your friend, ठीक है। बी वेरी केयरफुल आप किसके सामने क्या बता रहे हो, बी वेरी केयरफुल कि आप किसके सामने क्या डिस्कस कर रहे हो, क्योंकि इससे होता क्या है, इससे होता ये है कि, कि ना कभी-कभी क्या होता है, हमारी चीज़ें होने वाली होती है, कभी क्या, कभी-कभी क्या होता है, हमारी चीज़ें होने के टाइम हमें इंट्यूशन मिल जाती है, हमारी एनर्जी हमें बता देती है। लेकिन अगर आप मिक्स एनर्जी में रहोगे ना, मैं आपके पर्सन की बात कर रही हूँ और आपको भी एक चीज़ बता रही हूँ, अगर आप हमेशा मिक्स एनर्जी में रहोगे, अगर आपको हमेशा कन्फ्यूजन रहेगी ना चीज़ों को लेके, तो मैं बता रही हूँ बहुत बार आपकी इंट्यूशन आपको सुनाई नहीं देती। इंट्यूशन जब बोलती भी है तब भी आपको पता नहीं चलता, और आप कितनी भी कोशिश कर लो आप हमेशा गलत ही फैसला लोगे। बहुत लोगों की एनर्जी शामिल है यहाँ पे, तो मैं किसी एक का आपको कैसे बताऊं जहाँ पे आपके पर्सन मल्टीपल लोगों से बात करते हैं, मल्टीपल लोगों को इस बारे में बता रहे हैं। जो फैसला हो सकता है वो आप दोनों को बात करके देखना है, आप दोनों को बात करके करना है। जो आपके पर्सन के मन में आ रहा है ना, उसको ये जानते हैं अच्छी तरीके से, पर ये पर्सन इस चीज़ को इग्नोर कर रहे हैं, इस वजह से यहाँ पे प्रॉब्लम्स अराइज हो रही है। भाई इग्नोर करोगे तो फिर ऐसा काम तो नहीं चलेगा, है ना। तो मैं देख रही हूँ ध्यान से और मुझे समझ भी आ रहा है कहीं ना कहीं ये पर्सन मात खा रहे हैं, ठीक है, और कमी सिर्फ और सिर्फ इनकी वजह से ही है। मुझे दिखाई दे रहा है अलग-अलग फेजेस में, स्पेशली कल की रात जो थी आपके पर्सन के लिए ऐसी रात थी जहां इनको ऐसा लगा कि आपसे बड़ा दुश्मन इनका कोई नहीं। कहते नहीं है जिसने जो पट्टी बढ़ा दी उसकी बातों में आ गए, पर ये नहीं सोचा कि जिस इंसान के साथ इन्होंने समय बिताया उसको उनसे ज़्यादा और कोई नहीं जानता। कौन-कौन इस बात से अग्री करते हैं, लिखिए hundred percent resonated, hundred percent resonated comment section में लिखिए। अब ध्यान से देखो तो समझ जाओगे, ठीक है, मेरी बात को समझ जाओगे यहाँ पे आपकी। एक तो ये है कि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, लेकिन आपको हमेशा कोशिश सही दिशा में करनी है।
आपको उसी इंसान से बात करनी पड़ेगी जो इंसान आपका सच में है। कोई और इस चीज़ का सोल्यूशन नहीं दे सकता। पर इस वक्त आपके पर्सन की एनर्जी इतनी ज़्यादा डिस्टर्ब्ड है, इतनी ज़्यादा नेगेटिव हो रखी है कि ये दूसरों से बिना कमांड के खुद एक पत्ता तक नहीं हिला सकते। जी हाँ, दूसरों के साथ के बिना तो ये खाना भी नहीं खा सकते। अब इनको ये लगता है कि इनको कुछ लोग बहुत ज़्यादा अपने हितैषी मिल गए हैं, बहुत ज़्यादा। अब उसी को लेकर ही ये पर्सन रहना चाहते हैं, उसी को लेके ही ये पर्सन काम करना चाहते हैं, उसी को ही लेके ये पर्सन कंफर्टेबल रहना चाहते हैं। कोशिश पूरी रहेगी आपके पर्सन की कि किसी भी तरीके से यहाँ पे अपने आप को स्टैंड कर पाएँ। कोशिश पूरी रहेगी किसी भी तरीके से अपने आप को यहाँ पे मजबूत रख पाएँ। आपके पर्सन की कोशिश पूरी रहेगी कि किसी भी तरीके से अपने आप को सही प्रूव कर पाएँ। मैं बता रही हूँ, जब से ये पर्सन किसी और के इन्फ्लुएंस में है, इतना ज़्यादा इस पर्सन को भड़काया जा रहा है कि अब इनकी नज़र में ये हो गया है कि सबसे ज़्यादा सही यही है, ठीक है, सबसे ज़्यादा सही यही है और आपने इनके साथ बहुत गलत किया है, ठीक है। अपनी गलती तो पूछिए ही मत, इनको भूले से ही नहीं दिखती। अपने एक्शंस में बिल्कुल, ओ माय गुडनेस, अपने एक्शंस में इनको बिल्कुल परफेक्शन दिखती है, बिल्कुल परफेक्शन दिखती है। ऐसा लग रहा है कि आप कोशिश भी बहुत कर रहे हो प्रार्थना करके, ठीक है, इस पर्सन को आप ड्रीम्स में बहुत ज़्यादा देखते हो। मैं आपकी एक चीज़ बताती हूँ, इतना सब कुछ होने के बाद ना ये पर्सन पता है क्या करते हैं हर रात को? रात का सीन ये है कि ना इनके मन में देखो, ऐसा तो नहीं है कि इनको पूरी तरीके से सेटिस्फैक्शन मिल जाए, ऐसा तो नहीं है। अब होता क्या है कि रात को सोने से पहले ना इंसान ज़बरदस्ती किसी के बारे में सोचते हैं, ज़बरदस्ती किसी को याद करते हैं। क्यों? क्यों जी? इसलिए जी ताकि, इसीलिए ताकि मैं आपको कैसे बताऊं, ताकि कुछ बात हो पाए, कुछ सपनों के थ्रू ये आपके बारे में जान पाए। अरे भाई, इतना ही जानना है तो साफ-साफ आके बात करो ना, इतना ही जानना है तो फिर डायरेक्टली आके मुंह पे बोलो ना, इतनी तो हिम्मत रखनी चाहिए जो कि है इस पर्सन में। पर बाकी जो एनर्जी है ना, एक तरीके से पुलिंग फोर्स है। बाकी जो एनर्जी है इनको आगे नहीं बढ़ने दे रही है, आपके पास नहीं आने दे रही है। दूसरी बात ये, हाल फिलहाल में अगर इनके घर पे कोई शादी हुई है या फिर एंगेजमेंट हुई है, वहाँ पे भी ये पर्सन बहुत ज़्यादा बिजी दिखाई दे रहे हैं, पर ये पर्सन वहाँ पे पूरी तरीके से मौजूद नहीं है, दिल इनका आपके पास है। इतना सब कुछ होने के बाद भी मैं देख रही हूँ किसी भी शादी ब्याह में आपके पर्सन जाते हैं तो आपका ख्याल एक बार इनके मन में ज़रूर आ जाता है, ठीक है। और ये पर्सन इस चीज़ को भी बहुत ज़्यादा सोचते रहते हैं कि मेरी बारी कब आएगी या फिर मेरा साथी कौन होगा। और ऐसा नहीं है कि ये सोच रहे हैं कि आपके अलावा कोई और हो या फिर कोई नया पर्सन। एक मन में क्यूरियोसिटी आती है ना, अरे यार उनसे तो हुई नहीं, अब कैसा होगा, अब क्या होगा, जो आए मेरा नुकसान ना कर दे, क्योंकि ऐसा ना हो, क्योंकि इनके मन में तो नेगेटिविटी भर दी गई है ना। जो ये इंसान अपने सपने में बार बार देख रहे हैं, जो ये इंसान अपने आप को बार बार you know मजबूर कर रहे हैं कि वो आपको सपने में देखे, तो इसका मतलब क्या है, आपसे जवाब चाहते हैं, है ना। जवाब ही तो चाहते हैं, तभी तो ये हो रहा है। ये आपसे जवाब ही चाहते हैं कि आप कुछ तो बोल दो। मतलब कहते नहीं है, दिमाग में पूरा जहर भरा हुआ है, पर दिल चाहता है कि कोई ना कोई मैसेज, सिग्नल आए आपकी तरफ से, जिसको लेके ना ये श्योर हो जाए, ठीक है। कोई ना कोई ऐसा सिग्नल या फिर कोई भी इशारा आप दो जिसको लेकर या तो दो चीज़ें, जो इनको भड़काते हैं उनकी बात सच हो जाए, या फिर जो इनका दिल चाहता है ना अंदर ही अंदर, वो सच हो जाए। इनके मन में तो यही आ रहा है, मैं देख रही हूँ। अगले हफ्ते तक ना आप ये मान लीजिए, अगले सात दिन यहाँ पे आपके पर्सन ना काफ़ी टाइम से एक कहते हैं एक चक्रव्यूह में फंसे से हुए हैं। ये मान लो कि इतना सब कुछ होने के बाद इनका दिल क्यों नहीं मान रहा, उस सवाल का ये जवाब चाहते हैं खुद से ही। तो ये क्या करने वाले हैं? एनी गेसेस, एनी आइडिया? अब यहाँ पे इनके पास दो ऑप्शन है, या तो ये छुपते फिरें आपसे, भागते फिरें। दूसरा ऑप्शन ये है कि अपने डर को पीछे करके ये आपके पास आएं और आपसे एक बार हिम्मत करके बात करें, ठीक है। अब ज़्यादातर चांसेस मुझे ऐसा लग रहा है कि ये आपसे छुपते ही फिरेंगे, ठीक है। बात की जो बात है ये है कि वो एक बार हिम्मत करके आ जाएं तो बल्ले बल्ले क्या ही कहने, है ना। अब यहाँ पे क्या हो रहा है देखो ध्यान से, मन है, दिल की बात है ना, दिल है कि मानता नहीं, दिल है कि मानता नहीं, ये गाना किस किस ने सुना है कमेंट सेक्शन में ज़रा बताइए। तो यहाँ पे आप देख लो, इंसान जल रहा है, इंसान तड़प रहा है, क्योंकि इंसान बाकी लोगों की बात में है। एक चीज़ और, ये अपनी ज़िंदगी तो कम जी रहे हैं, बाकी लोगों की ज़्यादा जी रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि ना बाकी लोग जो हैं वो कहीं ना कहीं इन पर प्रेशर डालते हैं कि ये चीज़ कर, ये चीज़ मत कर, क्योंकि वो मेजॉरिटी में है, उनका नंबर ज़्यादा है। तो आपके पर्सन को पता क्या लगता है, शायद ये मेरे लिए सही बोल रहे हैं, बातों में आ जाते हैं ना। शायद अगर ये आपसे बात करते हैं आके तो उन लोगों को ऑफेंड कर देंगे, या फिर ये मान लो कि उन लोगों को उन लोगों को ये दुखी नहीं करना चाहते, उन लोगों को ये परेशान नहीं करना चाहते, उन लोगों की उम्मीदें नहीं तोड़ना चाहते। आशा करती हूँ ये रीडिंग रेजोनेट हुई होगी। क्या क्या पोर्शन आपको सही लगा कमेंट सेक्शन में बताना ज़रूर। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में न्यू रीडिंग का लिंक है, देख के जाना, वरना बहुत पछताओगे, साफ सीधी बात है। मिलती हूँ अगली रीडिंग में एक न्यू एनर्जी, एक न्यू टॉपिक और एक प्यारी सी स्माइल के साथ। मिलेंगे आपसे अगली रीडिंग में। Take care, God bless you, bye bye.